हेलो बच्चों, आज हम हिंदी में चंद्र बिंदु लगाकर शब्द बनाने का अभ्यास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों देखिए, यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हुए हैं, हमको उनमें चंद्र बिंदु लगाना है। बच्चों देखिए क्या लिखा हुआ है। क का में आक मात्रा का, ट ट में आक मात्रा टा, काटा। तो हमें इसमें चंद्र बिंदु लगाना है। तो हम क में चंद्र बिंदु लगाएंगे। क का में आक मात्रा का, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, ट टा में आक मात्रा टा, तो बन गया कांटा। अगला शब्द है स, सा में आक मात्रा सा, प, सांप। तो हमें इस पे सा में चंद्र बिंदु लगाना है। स, सा में आ की मात्रा सा, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, प, सांप। अगला शब्द है च, चा में आक मात्रा चा, द, चाँद। तो हम इसमें च में चंद्र बिंदु लगाएंगे। च, चा में आक मात्रा चा, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, द, तो बन गया चांद। अगला शब्द है अ, ग, गा में बड़ुक मात्रा गु, ठ, ठा में बड़ी मात्रा ठी, अंगूठी। तो हम इसमें चंद्र बिंदु लगाएंगे अ में। अ, अ के ऊपर चंद्र बिंदु, ग, गा में बड़ू की मात्रा गु, ठ, ठा में बड़ी मात्रा ठी, तो बन गया अंगूठी। अगला शब्द है घ, घा में बड़ू की मात्रा घु, ट, घुट। तो हम इसमें घ में चंद्र बिंदु लगाएंगे। घ, घा में बड़ू की मात्रा घु, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, ट, तो बन गया घूंट। अगला शब्द है अ, आ में आक मात्रा आ, ख, आख। तो हम इसमें आ में चंद्र बिंदु लगाएंगे। अ, आ में आ की मात्रा आ, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, ख, तो बन जाएगा आंख। यहाँ लिखा हुआ है त, ता में आक मात्रा ता, ग, गा में आक मात्रा गा, तागा। तो हम इस पे त में चंद्र बिंदु लगाएंगे। त, ता में आ की मात्रा ता, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, ग, गा में आक मात्रा गा, तो बन जाएगा तांगा।
ल, ह, ग, गा में आक मात्रा गा, लहगा। तो हम इसमें पहले लिखेंगे ल, फिर ह ह में चंद्र बिंदु लगेगा यहाँ पर, और ग, गा में आंख मात्रा गा तो बन जाएगा लहंगा। बच्चों, आज हमने चंद्र बिंदु लगाकर शब्द बनाने का अभ्यास किया है तो आप घर पर इसकी प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.